हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all India job में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे भर्ती 2021 की बड़ी अपडेट के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है एंड अप्लाई आप इन भर्तियों के लिए ऑनलाइन कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेल की तरफ से बड़ी भर्ती रखी गई है, बिना एग्जाम के भर्ती रखी गई है, सीधी भर्ती यहाँ पर रखी गई है। दसवीं पास कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए अप्लाई कर पाएंगे, दसवीं पास के लिए वैकेंसीज हैं। एंड इसी के साथ में दोस्तों ऑल इंडिया की जॉब है, ऑल इंडिया की महिला और पुरुष, male and female both candidate इन भर्तियों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट से जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यहाँ पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, आपको यहाँ पर जो पे स्केल दिया जाएगा वो कितना दिया जाएगा, इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सो फ्रेंड्स प्लीज़ यार वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब संबंधी पल पल के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही आने वाले घंटे के बटन को जरूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली सभी Latest Government Jobs की इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं, जान लेते हैं हमारी आज की टॉप लेटेस्ट बड़ी भर्ती की अपडेट के बारे में। सो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एंड यहाँ पर हम बात करने वाले हैं रेलवे भर्ती 2021 की अपडेट के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें तो इंडियन रेलवे, भारतीय रेलवे से वैकेंसीज रखी गई हैं। पोस्ट नेम की अगर बात करें तो एसीटी अप्रेंटिस के पद पर ये वैकेंसीज हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लें तो 480 पदों पर ये भर्तियाँ रखी गई हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि अगर आप भी अपने स्टेट की वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपने स्टेट का नाम लिखना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग किस स्टेट से मेरी वीडियोस को देख रहे हैं और मैं आपके स्टेट की वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन भी आप तक पहुंचा सकूं। इसी के साथ में हम बात कर लेते हैं पे स्केल के बारे में। तो अप्रेंटिसशिप के रूल्स के अनुसार जो है आपको यहाँ पर पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। क्वालिफिकेशन दसवीं पास और आईटीआई पास कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट आपकी 15 से 24 साल रखी गई है। वहीं एससी एसटी कैटेगरी को 5 साल की छूट जाएगी, मतलब कि 29 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर कैंडिडेट को 3 साल की छूट जाएगी, मतलब कि 27 ईयर तक के कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसी के साथ में हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो एक सौ सत्तर रुपये एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी जनरल ओबीसी कैंडिडेट से, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन कैंडिडेट से मात्र सत्तर रुपये एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी। Debit card, credit card, net banking और आईएमपीएस, कैश कार्ड और मोबाइल वॉलेट के माध्यम से आप एप्लीकेशन फ़ीस जमा करवा सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका एकेडमिक मेरिट लिस्ट के आधार पर रहेगा, मतलब कि आपकी जो दसवीं की दसवीं के मार्क हैं और जो आईटीआई के मार्क हैं उनको यहाँ पर जो है उनको यहाँ पर लिया जाएगा और उन्हीं के आधार पर एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। अब इसमें से किस तरीके से लिया जाएगा तो जो आपके टेंथ के मार्क हैं उनका फिफ्टी परसेंट लिया जाएगा और आईटीआई के मार्क का भी जो है आपसे फिफ्टी परसेंट यहाँ पर लिया जाएगा और उन्हीं के आधार पर एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। यहाँ पर आपका कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। इन भर्तियों के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया की जॉब है दोस्तों, ऑल इंडिया के male and female candidate apply कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो N C R dot Indian railways dot G O V dot in आपकी ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी, या फिर आप M P dot M P online dot G O V dot in पर जाकर के भी अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट की बात कर ले तो सत्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। सोलह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फीस भी सोलह अप्रैल तक जमा करवा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक एंड Apply Online के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, वहां से आप इन भर्तियों के लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की टॉप लेटेस्ट बड़ी भर्ती। वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब संबंधी पल पल की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही आने वाले घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि आगे आने वाली सभी लेटेस्ट Government Jobs की इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।